हेलो एवरीवन तो आप सभी का हमारे चैनल पे फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ। यहाँ पे देखिए आलू है और ये मैं लगाए हुए कम से कम एक महीना हो चुका है और इसका वीडियो भी मैंने आप लोगों से शेयर किया था। तो आज इसी के बारे में मैं शेयर करने जा रही हूँ और देखिए यहाँ पर इस पर आलू बनने भी लगे हैं छोटे छोटे आलू आ रहे हैं। तो आज मैं इसमें खाद डालने जा रही हूँ तो मैं क्या क्या खाद डालती हूँ वही मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। तो और दोनों में ही देखिए, इसमें भी देखिए एक महीना हो गया है और एक महीने में कम से कम आलू बनने ही लगते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए कि इसमें भी देखिए आलू आ रहे हैं और देखिए हमने थोड़ी सी मिट्टी पे लगाई थी तो अब क्या हुआ कि देखिए इस तरह से आलू ऊपर आ रहे हैं। तो अब हमें इसे कवर करना है। तो कवर करना है तो इसके साथ हमें थोड़ा सा मिट्टी, खाद वगैरह भी मिला के डालना होगा। तो आज मैं आप वही शेयर कर रही हूँ कि देखिए मैं क्या क्या डालती हूँ इस पर और हर पंद्रह दिन में कुछ ना कुछ डालना ही पड़ता है। और देखिए मैंने कितनी थोड़ी सी मिट्टी पे लगाई है कि एक हाथ से उठाकर मैं इधर से उधर कर भी ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोनों पौधे हैं हमारे और एक महीने में देखिए इतना बड़ा हो गया है, काफ़ी बड़ा हो गया है। तो और इसके बीच में मैंने इसमें कोई खाद नहीं डाला है एक महीना तक। हाँ लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं डालते आई हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने खाद लिया हुआ है। तो मिट्टी ली है और यहाँ पर देखिए मिट्टी है और यहाँ पर है वर्मी कंपोस्ट और ये मैंने लिया है किचन वेस्ट से बना हुआ खाद। और ये देखिए राइस हस्क मेरे पास नहीं है तो ये पुआल आता है ना, उसी का कटा हुआ भाग है। तो मैं इसे भी इस्तेमाल करके देख रही हूँ क्योंकि मुझे राइस हस्क मिल नहीं रहे और अंडे लिए हैं कैल्शियम के लिए। तो आप इसके जगह पे दूसरी चीज़ें ले सकते हैं, अंडे के जगह पर अगर बोन मिल भी ले सकते हैं या स्टोन डस्ट ले सकते हैं। तो आपको जो सुविधा लगे आप वो ले लें। और सभी मैंने बराबर मात्रा में ही लिया हुआ है। तो इस तरह से हमने ले लिया और सभी को मिला लेना है। और हमेशा जब भी आलू या प्याज में हम, मैं हमेशा बताती हूँ कि उसमें हल्की मिट्टी बनाएँ। और देखिए इस तरह से भूसा मिलाने से क्या होगा कि बहुत हल्की मिट्टी बनेगी तो जब आलू बढ़ेंगे तो उससे हल्की मिट्टी मिलेगी तो वो ज़्यादा अच्छे से बढ़ेंगे। तो इसीलिए मैंने ये लिया है और सभी को मिलाकर इसे कवर कर देना है। और ये हर पंद्रह दिन में करना है। वैसे आलू तो ढाई से तीन महीना में तैयार हो ही जाते हैं और एक महीना हो चुका है हमारा तो हर पंद्रह दिन में इस तरह से डालेंगे और बीच बीच में लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहें, जैसे प्याज के छिलके का खा लिक्विड हुआ या फिर केले का छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र हुआ, सरसों का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी डाल सकते हैं और साथ में गोबर के कंडों का भी लिक्विड फर्टिलाइज़र डालें। तो ये आप पाँच दिन के दूरी पे ऐसे एकदम पतला कर करके डाल सकते हैं। मैं वैसे ही डालती हूँ, हर पाँच दिन के बाद मैं कोई ना कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ और वो मैं एकदम पतला करके देती हूँ, बिल्कुल भी गाढ़ा नहीं देती हूँ। तो उस तरह से आप लोग भी दे सकते हैं और हर पंद्रह दिन में इस तरह का दो तीन बार इस तरह खाद डालेंगे तो आपका आलू तैयार ही हो जाएगा। उसके बाद दो महीना तक डालें, उसके बाद जैसा देखें आपको ठीक लगे तो खाद डालें, नहीं तो मैं तो नहीं डालती हूँ। उसके बाद लिक्विड मैं डालते रहती हूँ हमेशा। तो इस तरह से देखिए दोनों को कवर कर दिया। तो थोड़ी थोड़ी डालते जाएंगे हर पंद्रह दिन में तो मिट्टी भी कवर होते जाएगा और जो हमारे आलू बनेंगे तो वो क्या होगा कि कवर होते जाएंगे। तो इस तरह से हमारे आलू भी हेल्दी हो जाएंगे और आलू तैयार भी हो जाएगा। और देखिएगा अब लास्ट तक में गमला भी हमारा मिट्टियों से भर जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हो गया। और अगर केमिकल डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं। और देखिए मैंने प्याज डाला हुआ है, तो मैं अपने बाल्टी में कुछ ना कुछ सब्जी के छिलके इस तरह से डाल देती हूँ। देखिए मैंने दिखाया, और एकदम पतला करके थोड़ी सी डालती हूँ और उसे डला ही रहने देती हूँ और उसी का पानी मैं सब्जियों में देते रहती हूँ। तो इससे हमारे पौधे काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। तो इसी तरह आप भी करें और ये बहुत ही आसानी से ग्रो होते हैं। मैं पिछले साल भी लगाई थी तो मेरे अच्छे खासे आलू आए थे। तो आप लोगों ने देख लिया कैसे मैंने किया है और मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। और ज़मीनों में तो गुड़ाई कर सकते हैं, लेकिन ऐसे गमले में लगाया है तो हम लोग गुड़ाई नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए थोड़ा कम मिट्टी में लगाएं और थोड़ी थोड़ी मिट्टी हर दस दिन हर पंद्रह दिन में ऐड करते रहें तो आपके गमले भी भरते जाएंगे और खाद भी डलते जाएंगे और आलू भी अच्छे आएंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए बाय। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और हो सके तो अपने घरों में भी एक पौधा ज़रूर लगाइएगा। Thank you, bye.